नमस्कार, आज हम बात करेंगे एक गंभीर मुद्दे पर जिसे डिजिटल अरेस्ट के नाम से जाना जाता है। इस अवधारणा के तहत किसी व्यक्ति को ऑनलाइन माध्यम से डराने या धमकाने का मामला सामने आता है। डिजिटल दुनिया में बढ़ती घटनाओं ने हमें यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या हमारी ऑनलाइन गतिविधियां हमें सुरक्षित रखती है या हमें खतरे में डाल सकती है। क्या आपको पता है कि कैसे एक पोस्ट, एक संदेश या एक टिप्पणी किसी की जिंदगी में मुश्किलें ला सकती है? आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि हम कैसे ऐसे डिजिटल अरेस्ट से बच सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डिजिटल अरेस्ट में किसी शख्स को ऑनलाइन माध्यम से डराया जाता है कि वह सरकारी एजेंसी के माध्यम से अरेस्ट हो गया है, उसे पेनल्टी या जुर्माना देना होगा। डिजिटल अरेस्ट एक ऐसा शब्द है जो कानून में नहीं है, लेकिन अपराधियों के इस तरह के बढ़ते अपराध की वजह से इसका उद्भव हुआ है। पिछले दिनों में देश भर में हजारों मामले ऐसे सामने आए हैं जिनमें लाखों करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी हुई है। इसके अलावा कई सारे अनरिपोर्टेड मामले भी होते हैं। कई ऐसे मामले भी आते हैं जिसमें ठगी करने की कोशिश करने वाले सफल नहीं हो पाते। डिजिटल अरेस्ट के संगठित गिरोह का अभी तक खुलासा नहीं हुआ है, जिसकी वजह से डिजिटल अरेस्ट के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं।
आजकल डिजिटल अरेस्ट साइबर ठगी का एक नया तरीका आया है। ऐसे मामलों में ठग खुद को कानून का या प्रवर्तन अधिकारी बता करके लोगों को ऑडियो या वीडियो कॉल करके डराते हैं और उन्हें गिरफ्तारी का झांसा देकर उनके ही घर में तब तक डिजिटल तौर पर बंधक बना लेते हैं जब तक ऑनलाइन तरीके से उनसे पैसे नहीं ऐंठ लिए जाते हैं। इस संबंध में किसी भी प्रकार का कोई कानून पूरे भारत में नहीं बना हुआ है। इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी हाल ही में इंदौर में डिजिटल ठगी के तौर पर एक पैंसठ साल की महिला को जाल में फंसा करके छियालीस लाख रुपए हड़प कर लिए गए। इसी प्रकार आगरा में जो मालती वर्मा नाम की एक महिला थी, उन्हें आठ मिनट में दस बार तीस सितंबर को वीडियो कॉल किए गए और साइबर ठगी की गई और उन्हें कहा गया कि आपकी बेटी सेक्स रैकेट में फंस गई है, एक लाख रुपए तुरंत गूगल पे करें। उस वो इतनी घबरा गई कि उनके हार्ट अटैक आ गया और उनकी मृत्यु हो गई। इसलिए मैं बताना चाहूँगा आपको कि पूरे भारत में डिजिटल अरेस्ट को लेकर के किसी प्रकार का कोई कानून नहीं बना हुआ है। लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं है। साइबर ठगी करने वाले लोगों ने एक नया तरीका निकाला है जो लोगों को वीडियो कॉल करके, व्हाट्सएप कॉल करके उनके किसी परिजन, रिश्तेदार के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होने का डर पैदा करके तुरंत उनसे ऑनलाइन पैसे की डिमांड की जाती है और उस डिमांड को पूरा करवाया जाता है। इसलिए किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है। सब इस प्रकार की कोई भी कॉल आती है उसको इग्नोर करें, उसके खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाएं। ऐसे कॉल को आप ब्लॉक भी कर सकते हैं और डरने की ज़रूरत नहीं है।
डिजिटल अरेस्ट के मामले में लोगों को कैसे फंसाया जाता है, तो हम आपको बता सकते हैं कि इसमें ठगी करने के चार पांच तरीके होते हैं। जैसे किसी कुरियर का नाम लेकर कि इसमें गलत सामान आया है, कुरियर में ड्रग्स है जिसकी वजह से आप फंस सकते हैं। आपके बैंक खाते से इस तरह के ट्रांजैक्शन हुए हैं जो फाइनेंशियल फ्रॉड रिलेटेड होते हैं। Money laundering, N D P S का भय दिखाकर भी आपको ठगा जा सकता है। अधिकतर उन लोगों को फंसाया जाता है जो पढ़े लिखे और कानून के जानकार होते हैं। ऐसे लोगों को डराकर उनसे डिजिटल माध्यम से फिरौती मांगी जाती है। अगर उनके खातों में पैसे नहीं हैं तो उनको लोन भी दिलवाया जाता है। कई बार उनके पास लोन लेने वाले ऐप्स नहीं होते हैं तो उन ऐप्स को भी डाउनलोड कराया जाता है। कई बार दो से तीन दिन तक डिजिटल अरेस्ट रखा जाता है।
डिजिटल ठगी अरेस्ट में जो कार्रवाइयाँ की जाती है उसमें देखा जाता है कि अमूमन डिजिटल ठग पुलिस की वर्दी में होते हैं या उनका बैकग्राउंड पुलिस थाने जैसा होता है, जिससे अमूमन लोग डर जाते हैं। लेकिन उनको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पुलिस कभी भी व्हाट्सएप कॉल नहीं करती है, पुलिस कभी भी वीडियो कॉल नहीं करती है, पुलिस के द्वारा कभी भी ऑनलाइन पैसे की डिमांड नहीं की जाती है।
डिजिटल अरेस्ट के मामले से कैसे बचा जा सकता है, तो हम आपको कुछ सुरक्षा की ऐसी चीज़ें हैं जो बता रहे हैं। इसमें कई तरह के अपराध होते हैं। गलत तरीके से सिम कार्ड लिया जाता है, गलत तरीके से बैंक खाता खोला जाता है। जिन लोगों को ठगी का शिकार बनाया जाता है उनके पैन कार्ड, आधार कार्ड समेत कई अन्य डेटा को गैर कानूनी तरीके से इकट्ठा किया जाता है। उनके खाते से पैसे ट्रांसफर कराए जाते हैं। कई बार क्रिप्टो या गेमिंग ऐप के माध्यम से हवाला के जरिए पैसे को बाहर भी भेजा जाता है। लोगों को इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कोई भी सरकारी एजेंसी ऑनलाइन तरीके से पूछताछ नहीं करती है। सरकारी एजेंसी सिर्फ फिजिकल तरीके से पूछताछ करती है। अगर किसी के साथ इस तरीके की घटना होती है तो वह दो तरीके से इसे रिपोर्ट कर सकता है। साइबर फ्रॉड के हेल्पलाइन नंबर या फिर ईमेल के जरिए शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। इसके अलावा आप स्थानीय पुलिस को भी शिकायत दे सकते हैं। अगर आप पुलिस को ठगी के एक घंटे के भीतर सूचना देते हैं तो ट्रांसफर किए गए पैसे को वापस पाने की पूरी पूरी संभावना भी रहती है।
डिजिटल अरेस्ट से बचने का मेन उपाय यह रहेगा कि जब भी आपको कोई कॉल आता है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये कभी सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप अननोन कॉल मत जाइए, क्योंकि अननोन कॉल किसी का भी हो सकता है। अगर आप बिजनेस पर्सन है तो अननोन कॉल आपके क्लाइंट का हो सकता है, अगर रिलेटिव्स आपके कहीं बाहर जाते हैं तो वो भी नई सिम लेकर कॉल कर सकते हैं। आप अननोन वीडियो कॉल अवॉइड कीजिए, मगर डायरेक्ट कॉल उठाना आप अवॉइड ना करें। अगर इन केस आपने किसी भी रीज़न से कोई अननोन कॉल उठा लिया जो कि वीडियो कॉल भी नहीं है, अगर वो आपको कहता है मैं पुलिस ऑफिसर बोल रहा हूँ, आपने एक्स वाई जेड कुछ भी क्राइम किया है, जैसे कि ड्रग्स डीलिंग का मैटर बता दिया आपके खिलाफ, या कोई बड़ा ट्रांजेक्शन हुआ है उसका मैटर बता दिया, तो एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि पुलिस कभी भी आपके खिलाफ एफ I R दर्ज करती है या फिर इन्वेस्टिगेशन करना चाहती है तो आपको एक फिजिकल नोटिस दिया जाएगा या वारंट दिया जाएगा, और वो नोटिस बाय पोस्ट आपके पास आता है। अगर आप उस पोस्ट को रिसीव नहीं कर पाते हैं तो पुलिस आपको कॉल करेगी, that is normal call. वो कभी भी आपको वीडियो कॉल पे नहीं जाएगी। स्काइप, जूम, टेलीग्राम पर वीडियो कॉल पुलिस के द्वारा नहीं किए जाते हैं, ना ही किसी एडवोकेट के द्वारा किए जाएंगे। सेकंड ये है कि डिजिटल अरेस्ट में आजकल जो घटनाएं सामने आ रही है उसमें ये देखा जा रहा है कि रिटायर हो चुके पर्सन या फिर गवर्नमेंट कॉलेज के प्रोफेसर ज़्यादा कनेक्ट हो रहे हैं। तो उनका मेन रीज़न ये होता है कि वो अपना हर एक स्पेसिफिक मोमेंट सोशल मीडिया पर डाल देते हैं। तो जब वो पर्सन आपको कॉल करता है तो वो कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन शेयर करता है जो आपसे कनेक्ट हो जाती है, और जब एक इंफॉर्मेशन कनेक्ट होती है आप उसको रेक्टिफाई करने लगते हैं कि नहीं मैं उस दिन तो वहाँ नहीं गया था, अरे हाँ मैं वहाँ गया तो था, अच्छा तो मैंने होटल भी बुक किया था। उसके आगे की इंफॉर्मेशन इमेजनरी भी हो सकती है और रियलिटी भी हो सकती है। तो अपने सारे मोमेंट, चाहे आप ट्रैवलिंग कर रहे हैं या फिर कोई रिटायरमेंट फंक्शन है, उसको ऑनलाइन पब्लिकली शेयर ना करें। कुछ स्पेसिफिक फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिया आपने। अगर कोई मोमेंट आपको शेयर करना ही है, जैसे कि प्रोफेशनल फील्ड में वो शेयर करना ज़रूरी है, तो आप उस मोमेंट को कुछ टाइम गैप लगा कर शेयर करिए। जैसे कि चौबीस अगस्त को कोई मोमेंट हुआ, आप शेयर कर रहे हैं चार सितंबर को। हर एक इंफॉर्मेशन अपनी सोशल मीडिया मीडिया पर डालना अवॉइड करना चाहिए। थर्ड पॉइंट पे मैं ये कहना चाहूँगी कि डिजिटल अरेस्ट जो हो रहे हैं आजकल, उसके साथ साथ एक केस आया था जिसमें वो कोर्ट का सीन बना रहे थे। तो कोर्ट आजकल डिजिटल हुए हैं, मगर वो सिर्फ एडवोकेट के लिए है। आपको चीफ के लिए, क्रॉस एग्जामिन के लिए कोर्ट में बुलाया जाएगा, वो भी जब आपका काउंसलर आपके साथ हो।
अदरवाइज ऑन वीडियो कॉल पर कभी भी कोई भी मीटिंग किसी भी लीगल प्रोफेशन में नहीं होती है।
डिजिटल अरेस्ट से बचने के लिए सबसे पहले अपने व्हाट्सएप की सेटिंग्स में कुछ बदलाव करें, जिससे अगर कोई अनजान नंबर से कॉल आए तो आपके पास सिर्फ उसका नोटिफिकेशन पहुंचे। इसके बाद इन बातों का ध्यान रखें जो हम आपको बता देते हैं। सबसे पहले अपने व्हाट्सएप, फेसबुक या इंस्टाग्राम पर आने वाले किसी भी संदिग्ध कॉल को न उठाएं। अगर आपने फ़ोन उठा भी लिया है तो घबराएं नहीं, बस अपनी पर्सनल और फाइनेंशियल जानकारी शेयर न करें। शुरुआत में शक होने पर तुरंत फ़ोन काट दें। फ़ोन पर लंबी बातचीत करने से बचें। अनजान नंबर से आए कॉल को तुरंत ट्रू कॉलर जैसे ऐप से वेरीफाई जरूर करें। व्हाट्सएप पर आने वाले अनजान कॉल को कैसे साइलेंट कर सकते हैं, तो आपको बता दें कि पिछले कुछ सालों में व्हाट्सएप के अनजान कॉल्स के जरिए स्कैम के मामले तेजी से बढ़े हैं। इसे रोकने के लिए व्हाट्सएप ने एक नया फीचर भी जोड़ा है। इस फीचर का नाम है अननोन कॉल साइलेंट। इसे ऑन करते ही अननोन और स्पैम कॉल्स ऑटोमेटिक म्यूट हो जाएंगे। हालांकि आपके पास किस नंबर से कॉल आया है यह नोटिफिकेशन के जरिए पता चल सकेगा। व्हाट्सएप के अननोन कॉल साइलेंट फीचर को ऑन करने के लिए इन स्टेप्स को फॉलो करें। सबसे पहले अपने व्हाट्सएप को ओपन करें। इसके बाद ऐप की सेटिंग्स को ओपन करें। प्राइवेसी के ऑप्शन पर जाकर क्लिक करें। इसके बाद कॉल्स के ऑप्शन पर क्लिक करें। यहाँ साइलेंस अननोन कॉलर्स का ऑप्शन मिलेगा, उसे सेलेक्ट करके ऑन कर दें। इससे व्हाट्सएप पर आने वाले अनजान कॉल्स का पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। क्या डिजिटल अरेस्ट में कोई सजा का प्रावधान है? तो हम आपको बता दें कि इस मामले में बहुत तरह की सजा हो सकती है। गलत डॉक्यूमेंट बनाने, लोगों से ठगी करने, सरकारी एजेंसी को गुमराह करने की सजा हो सकती है। इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, उसकी सजा I T act के तहत सजा, ट्राई के कानून के तहत गलत सिम कार्ड लेने की सजा का प्रावधान भी है। हालांकि इसमें दिक्कत यह है कि जो लोग पकड़े जाते हैं वह निचले स्तर के प्यादे होते हैं और जो मुखिया होते हैं वह विदेश में बैठे होते हैं। सरकारी एजेंसी उन्हें पकड़ नहीं पाती है। क्या फेक कॉल्स की ऑनलाइन शिकायत कर सकते हैं? तो व्हाट्सएप पर आने वाले फर्जी कॉल और मैसेज को रोकने को लेकर टेलीकॉम डिपार्टमेंट ने चक्षु पोर्टल लॉन्च किया है। इस पोर्टल पर संदिग्ध मैसेज, कॉल या व्हाट्सएप पर आने वाले स्पैम कॉल्स की शिकायत कर सकते हैं। शिकायत करने के लिए इन स्टेप्स को आप फॉलो भी कर सकते हैं। सबसे पहले संचार साथी पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। इसके बाद सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज के ऑप्शन पर क्लिक करें। रिपोर्ट सस्पेक्टेड फ्रॉड कम्युनिकेशन पर क्लिक करें। इसके बाद कंटिन्यू फॉर रिपोर्टिंग के ऑप्शन पर जाएं। अब फॉर्म का पेज खुलेगा। इसमें फर्जी कॉल या मैसेज की डिटेल भरें। फॉर्म में एक फ्रॉड लिस्ट होगी। आपकी जो शिकायत है उस ऑप्शन पर क्लिक करें। इसमें फेक कॉल या मैसेज का स्क्रीनशॉट भी अपलोड करें। आखिर में अपना मोबाइल नंबर और नाम लिखें।
कैप्चा कोड और ओ टी पी वेरिफिकेशन के बाद इसे सबमिट कर दें। हाल ही में भारत सरकार ने करीब एक दशमलव सात करोड़ सिम कार्ड को बंद किया है। ये सभी सिम कार्ड फर्जी आधार कार्ड और अन्य डॉक्यूमेंट के जरिए इशू करवाए गए थे। इसके अलावा आप Cyber Crime के हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन ज़ीरो और एक एक दो पर इसकी शिकायत भी कर सकते हैं। आपको Cyber Crime से जुड़ी हमारी यह स्टोरी कैसी लगी? क्या आपको हमारी जानकारी उपयोगी लगी? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आपके विचार और फीडबैक हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इस मुद्दे पर जागरूकता बढ़ाने में आपका योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि आपके पास कोई सवाल या सुझाव है तो उन्हें साझा करें। हम आपकी राय को ध्यान में रखते हुए आगे की स्टोरीज तैयार करेंगे। याद रखें, साइबर सुरक्षा एक सामूहिक जिम्मेदारी है और आपकी जागरूकता से ही हम इस मुद्दे पर प्रभावी ढंग से आगे बढ़ सकते हैं। जागरूकता ही सुरक्षा की पहली सीढ़ी है। सुरक्षित रहें, सतर्क रहें और साइबर दुनिया में खुद को मजबूत बनाएं। हमेशा एक दूसरे की मदद करें। नमस्कार।